इज्रायल दुनिया के सबसे छोटे वा नए देशों में से एक है जो चारू तरफ से दुस्मन देशों से घिरा हुआ है और दुस्मन देश भी ऐसे हैं जो इज्रायल को किशी भी तरीके से खत्म कर देना चाहते हैं सारे मुस्लिम देश या चाहते हैं कि इज्रायल को किशी न किसी तरीके से नश्ट कर दिया जाए और हाल में आप देख भी रहे हैं कि इस तरीके से फुलिस्तीन और मुस्लिम ताकतें इज्रायल को पूरी तरह से नश्ट करने में लगी हैं लेकिन इजरायल अकेले ही इन सभी मुस्लिम देशों को ना को चने चबवाता है इजरायल की कुल जन संख्या करीब एक करोड के आसपास है यानि बेहद कम फिर भी इजरायल की छाप पूरी दुनिया के हर हिश्चे में है इजरायल दुनिया का एक मातर हिशा देश है जहांक देश की परधानमंत्री का ही बेटा क्यों ना हो और इजरायल में महिलाओं को भी मिलिटरी ट्रेहन लेना निबार रहे है सम्झे आप हम तो महिलाओं को देवी के रूप में पूजते ही रह गए लेकिन वास्तविक रूप में महिला शक्ति की एहमियत इजरायल में माने जाती है और अब फलिस्तीन ने इजरायल की एक महिला शैनिक का अपहरन कर उसकी बहरहमी से हत्या कर दी है शायद अब फलिस्तीन की उल्टी गिंती चालू हो चुकी है और हमारा देश हमारे देश के नागरिक पूरी तरह से इस कठिन परस्तिती में इजरायल के साथ हैं चलिए आते हैं आज के इस वीडियो के टॉपिक पर जो की है इजरायल में बना एक हिंदू साम्राज आखिर कैसे सब जानेगे आज के इस वीडियो में स्वागत है आपका दिसाइन टर्फेक हिंदू पर और मैं हूँ आपके साथ आपका दोस्त धीरेंद्र दोस्तों हाल ही में आई एक रिपोर्ट के अनुसार इजरायल में सबसे ज़्यादा युवा एक संस्कृति से काफी ज़्यादा प्रभावित हो रहे हैं और वह है सनातन संस्कृति और उसमें भी हारे कृष्ण मूव्मिंट से जूड़कर दोस्तों इजरायल यूथ आई एंटी सर्वे के मुताबिक इजरायली युवा सबसे ज़्यादा हरे किष्ण मूव्मिंट से जूड़ रहे हैं और इजरायल के तमाम सहरों में कई पूरे के पूरे क्षेत्र हरे किष्ण मूव्मिंट से जुड़े हुए लोगों के बन गए जहां पर लगभग प्रतेक दिन इजरायली युवा और युवतियां हरे राम हरे कृष्ण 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 हरे हरे का जाप करते हुए दोस्तों ना सिर्फ जो लोग हरे किष्ण महामंत्र का जाप कर रहे हैं वो लोग खुद को सुखी महसूस कर रहे हैं बलकि तमाम लोग इसको देखकर आनंद भी उठा रहे हैं इसके बारे में दा लिविंग मौंक नाम के एक यूट्यूबर ने लोगों से इंटर्व्यू किया जिसमें वह लोगों से बाद कर रहा है कि आपको यह देखकर कैसा लग रहा है तो लोग बता रहे हैं कि यह देखना काफी जादा सुखद है आसर यनक रूप से जब यह यूट्यूबर एक स्थानी इजराइली से याप पूसता है कि आपको कैसा लग रहा है तो वैं जवाब देता है कि मैं हरे किशन मौवमेंट से तीन सालों से जुड़ा हुआ हूँ और यह मेरे लिए काफी सुखद है K What do you feel when you're this song? I'm not they I'm he I've worked already I'm already getting in the past I'm ehr protocol aουν I see a spontaneous attitude that alls to you Shalot How can I not love it? They are triggers, are happy, are they are hard And they can be ready It made anything like this before We've seen it every Friday But this one is bigger What do you feel when you see that? I feel love and peace Love and peace, free love Have a good day I like you all Thank you कि लोग खुश हैं नाच रहे हैं और जिधर भी जाते हैं आसपास का वतावरण काफी सुख में हो जाता है इसी तरह इस यूटूबर ने कई आओ लोगों से बात की उधारन के लिए कुछ क्लिप्स आपके समक्ष हैं उनक कि अढले को ब בח Candiden, थानां उत्कर हैं येज़ उसर्वस इसके लावा यह यूट्यूबर एक भारतिये से भी बात करता है और पूसता है कि आपको कैसा लग रहा है और यह भारतिये कहता है कि मुझे ये सब देख करके गर्व हो रहा है कि हमारी संस्कृती अब हर जगह फैल रही है दोस्तों आपको बता दें कि इजरायली सहर तेल अविव में कई खेत्रों में सैकडों की संख्या में पूरी के पूरे समूह ऐसे बन गए हैं जो असल में तो यहूदी है लेकिन उनका कल्चर पूरी तरह से सनातन मई हो चुका है वे सुभा उड़कर भगवान स्रीकिश्न की पूजा करते हैं दिन भर सनातनी कल्चर को फॉलो करते हैं और सडकोपन निकल निकल कर हरी किश्न महामंत्र का जाप करते हुए लोगों के बीच जाकर उनको भी भगव स्रिक्रिष्ण की भक्ति में जुड़ने के लिए प्रिद करते हैं दोस्तों इज्रायल में महामंत्र का जाब कर रहे हैं वो भी इतने प्रसंद चित हैं कि जो भी देखे वह देखता ही रह जाए ये पूरे के पूरे शमूव इज्रायल में कई खेत्रों में देखने को मिल रहे हैं और ये बताते हैं कि किस तरह इज्रायल में सनातन संस्कुती काफी तेजी के साथ प्रशारित हो रही है और यह अपने आप में एक गर्व की बात है इज्रायल में इस समय सनातन धर्मियों की कुल संख्या कितनी है इसके बारे में तो हमें कोई भी आकड़ा नहीं मिला लेकिन जिस तरह से सोसल मीडिया पर तस्वीरें आ रही हैं उनसे यह बात तो एकदम सपस्ट है कि इज्रायल में यहूदी लोग सनातन संस्कुती का यह गर्व की बात है तो दोस्तों उमीद करते हैं आज का यह वीडियो आपको पसंद आया होगा कैसा लगा आज का यह वीडियो कमेंट जरूर करें मिलते हैं आप से एकले वीडियो में तब तक के लिए जैहिंजै भारत वंदे मातरम